बेरिंग की लाइफ को डिफाइंड करने के लिए सबसे बेले बेरिंग का गुरूप लिया जाता है और हर एक बेरिंग को एक सेंटरलेट मशीन पर माउंट किया जाता है उन पर सेम लोड एपलाय किया जाता है और सेम आर्पिम से घुमाया जाता है और उनको टाइम नोट कि कर दिया जाते हैं जैसे कि 100 बेरिंग का एक ग्रूप था हर एक बेरिंग को एक की सेंटर लेन वर्षिट में माउंट कर दिया बेरिंग को घुमाना स्टार्ट किया उनमें का पता टाइम T1 is equal to 0 ठीक है फिर उन बेरिंग को घुमाना जब तक 10% बेरिंग उनमें से फेल हो जा अंधिक है इस पर्तिकूलर लोड और युस्तिकूलर अर्पमप फिर क्या किया जैता है जो बाकी के अब 90% से मलब 90 बेरिंग बची उनको फिर से गुमायं जाता है तब तक घुमाओ तब तक 50% बेरिंग正 कर से भुमाया जाए तो माजले मतलब हनुरॉन बेरिंग जो है वो safe बच्ची ठीक है तो उसको उतने तक घुमा जाओ तो यह जो हमें life मिले का T1 से T3 उसको कहेंगे हम average life ओके फिर जो बाकी की bearing बच्ची 50% और भी bearing बच्ची जो safe थी उसको फिर से गुमाओ और 100 bearing फ्यल हो जाए पूरी की पूरी bearing फ्यल हो जाए तब तक गुमाओ और यह जो हमें time मिलेगा T1 से लेके T4 उसको कहते है maximum life तो बस यही ता बेरिंग लाइफ के बारे में उम्मित करता हो कि आपकी वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो like कर लिए के शेयर कर लिए के थैंक्यू बेरे मच्च अ कर लिए